Friends, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. Friends, आज हम एक ब्लाउज़ जो है सीखने जा रहे हैं। जो इसकी साइज़ है वो 38 टू 40 चेस्ट के लिए मैं बनाने जा रही हूँ। बहुत ही इजी है, Step By Step मैं बताने की कोशिश करूँगी इंशाल्लाह। आज इसकी part -1 है। इस वीडियो में हम सीखेंगे ये जो हमने बॉर्डर बनाया है, Back Part में कितने फंदे डालने हैं, इसकी चौड़ाई और ये जो डिज़ाइन है इसको कैसे एडजस्ट करनी है, आर्म होल की कटिंग और उसके बाद जो लेंथ है और गले की कटाई। तो फ्रेंड्स चलिए इसको देख लेते हैं। इस Back Part में मैंने यहाँ पर जो है एटी स्टिचेस डाली है, एटी अस्सी फंदे मैंने Back Part में डाली है और एक सीधे एक उल्टे का बॉर्डर मैंने बनाया है इस तरह से। अगर आपको मैं नाप के दिखा देती हूँ तो देखिए लगभग ढाई इंच का बॉर्डर मैंने बनाया है यहाँ पर। अगर सिलाई से बताती हूँ तो 20 सिलाई मैंने यहाँ पर बना ली है। 19 सिलाई बनाने के बाद जो 20वीं सिलाई उल्टी साइड से आती है वहाँ पर मैंने एक, यहाँ पर मैंने वो जो है फंदे बढ़ाए हैं। डिज़ाइन के हिसाब से मैंने यहाँ पर सिर्फ 4 फंदे बढ़ाए हैं। डिज़ाइन जो है इवन नंबर पे चलता है, 2 4 6 इस तरह के फंदे में ये डिज़ाइन चलती है। तो उस हिसाब से मैंने यहाँ पर सिर्फ 4 फंदे बढ़ाए हैं क्योंकि ये डिज़ाइन जो है बहुत ज़्यादा फैलती है इस तरह से, बहुत ज़्यादा इसकी चौड़ाई बहुत ज़्यादा हो जाती है। इस हिसाब से मैंने सिर्फ 4 फंदे बढ़ाए हैं। अगर आपको जो है दूसरा कोई डिज़ाइन डालना है उस हिसाब से अगर आप फंदे बढ़ाते हैं तो यहाँ पर आप 8 से 10 फंदे इंक्रीज़ कर सकते हैं बॉर्डर के बाद। बॉर्डर पे आप एटी या एटी फाइव फंदे रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर जितने फंदे रखे हैं वो मैंने आपको बता दी है। अब हम इसकी डिज़ाइन देखेंगे। जो डिज़ाइन मैंने सेट किया है नीचे से वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने थोड़े से बॉर्डर बना लिया है। थोड़े से फंदे में मैं आपको बताने जा रही हूँ। सेम इसी तरह आपको जो ब्लाउज़ के पल्ले हैं उसमें डालने हैं। सेम उतना ही मैंने बॉर्डर यहाँ पर भी बना ली है। देखिए मैंने आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए ढाई इंच का बॉर्डर मैंने यहाँ पर भी बना ली है। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर हमें दूसरा धागा ज्वाइन करना है। देखिए फ्रेंड्स, आप कोई भी लाइट कलर का धागा ले लीजिए, यहाँ पर आप ज्वाइन कर दीजिए। बॉर्डर के बाद जो सिलाई स्टार्ट होगी वो मैं आपको बता रही हूँ। तो देखिए इस तरह से हम जो है इस धागा को इस तरह से ज्वाइन करके पूरी सिलाई सीधी बना लेंगे। इस तरह से 4 सिलाई हम प्लेन बनाएंगे। सीधी साइड से भी सीधा बनाएंगे, उल्टी साइड से जो सिलाई आएगी उसे उल्टा बनाएंगे, फिर सीधी साइड से एक सिलाई सीधा और उल्टी साइड से एक सिलाई उल्टी। तो इसी तरह हम टोटल 4 सिलाई सीधा उल्टा बना लेंगे। फिर मैं आपको डिज़ाइन डाल के बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस सिलाई को कंप्लीट कर ली है। 4 सिलाई मैंने प्लेन सीधा उल्टा बना ली है लाइट कलर के धागे से। बॉर्डर में मैंने 10 नंबर की सिलाई लगाई थी, अब मैं यहाँ पर 9 नंबर की सिलाई लगाई हूँ। तो चलिए अब देखते हैं इसे डिज़ाइन कैसे बनानी है।
ये देखिए फ्रेंड्स, मैं अगर यहाँ से आपको दिखाऊँ तो इस तरह से आएगी डिज़ाइन। ये देखिए मैंने पहले जो स्टार्टिंग हमने करनी है बॉर्डर के बाद हमें चार सिलाई प्लेन बनानी है, फिर इस डिज़ाइन को अप्लाई करते जाना है, फिर हमें कोई प्लेन बनानी नहीं है। तो इस तरह से आपको जो अगर आप फ्रंट के पल्ले में भी डिज़ाइन डालते हो, स्लीव में भी डिज़ाइन डालते हो, तो बॉर्डर के बाद पहले आप चार सिलाई इस तरह से बना लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, हमने इस चार सिलाई बना ली है। अब हम यहाँ से डिज़ाइन डालेंगे। ये जो लाइट कलर का धागा है इससे हम इस तरह से पीछे की तरफ ले जाके रखेंगे और डार्क कलर से हम इस तरह से दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो। देखिए दो फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो फंदे सीधे बना लिए। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये जो फंदा है बीच में हमारे एक दो तीन, नीचे वाले फंदे के यहाँ से हमें देखिए एक दो, ये जो होल है इसके अंदर से हमें जो लाइट डार्क कलर का धागा है इसको हम खींचेंगे इस तरह से। एक फंदा हम यहाँ से निकालेंगे ऐसे, देखिए इस तरह से। फिर दो फंदे हम प्लेन सीधा बनाएंगे, एक और एक दो, इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, फिर ये जो गैप आपको दिख रही है एक और दो, दो फंदे के नीचे से हमें एक फंदा निकालना है एक्स्ट्रा, हम इससे इस तरह से निकालेंगे ऐसे। देखिए इस तरह से। फिर से दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो, फिर यहाँ से हमें एक फंदा निकालना है ऐसे। फिर से दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक एक दो। फिर ये जो फंदा हमें दिख रहा है, होल दिख रही है, यहाँ से हमें एक फंदा निकालना है इस तरह से। हमें यहाँ पर फंदे को बढ़ाते हुए इस सिलाई को लास्ट तक बना लेनी है इस तरह से। आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आपकी समझ आ जाएगी। देखिए इस तरह से इस सिलाई को हम कंप्लीट करके लास्ट में आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने लास्ट तक बना ली है, इस तरह से आई है हमारी डिज़ाइन। अब मैं यहाँ पर फंदे यहाँ से उठाऊंगी और लास्ट के दो फंदे सीधे बना लूँगी इस तरह से। ये देखिए लास्ट की दो फंदे हमने सीधे बना लिए। डिज़ाइन की पहली सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई उल्टी साइड से। यहाँ पर हमें देखिए थोड़ा सा ध्यान से जो फंदा हमें जैसा दिख रहा है वैसा ही बनानी है। दो फंदे जो हमने सीधी तरफ से सीधा बनाया है उसे हम इस तरह से उल्टा बनाएंगे उल्टी साइड से। दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे और जो ये फंदा हमने एक्स्ट्रा निकाला था इसको हम बिना बुने इस तरह से उतार लेंगे। इसको हमें बनाना नहीं है, इस तरह से उतार लेनी है। फिर से दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे और इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे। दो फंदे उल्टे बनाएंगे और ये जो फंदा है इसको हम इस तरह से उतार लेंगे। फिर से दो फंदे उल्टे बनाएंगे, इस फंदे को इस तरह से उतार लेंगे। इसी तरह दूसरी सिलाई कंप्लीट कर लूँगी। फिर सीधी तरफ से मैं आपको दिखाती हूँ। पूरी रो इसी तरह कंप्लीट करनी है, दो उल्टे और एक फंदे को स्लिप करनी है। देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन की दूसरी सिलाई उल्टी साइड से कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए तीसरी सिलाई सीधी तरफ से। यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान से देखना होगा। देखिए ये जो पहला फंदा है इसे हम सीधा बनाएंगे, इस तरह से सीधा बनाएंगे। और ये देखिए यहाँ पर ये जो हमने सीधा फंदा बनाया ये और ये जो हमने एक्स्ट्रा फंदा निकाला, इन दोनों को इस तरह से सीधा दो का एक करेंगे। देखिए देखिए इस तरह से सिलाई को इस तरह से लेंगे और ये जो दो फंदे हैं एक साथ लेंगे हम, इन दोनों का एक साथ दो का एक करेंगे। लेकिन ये जो हमने पहला सीधा फंदा है इससे ही हम उतारेंगे और जो एक्स्ट्रा फंदा है इससे हम नहीं उतारेंगे सिलाई से। तो देखिए एक फंदा हम पहला फंदा इस तरह से उतार लेंगे और दूसरा फंदा सिलाई में रहने देंगे इस तरह से, फिर दो का एक करेंगे। ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इससे और ये सात सीधा फंदा को एक साथ लेंगे दोनों को और दो का एक करेंगे इस तरह से, ऐसे। फिर से ध्यान से देखिए थोड़ा सा तो आपकी समझ आ जाएगी। ये जो पहला फंदा है इसको लेंगे और एक्स्ट्रा जो फंदा है इससे लेंगे, दोनों को एक साथ लेंगे, इस तरह से दो का एक करेंगे और पहले फंदे को सिलाई से निकालेंगे और दूसरे फंदे को रहने देंगे। फिर ये जो फंदा और इस फंदे को दो का एक करेंगे, इस तरह से आएगी आपकी डिज़ाइन। फिर से थोड़ा सा ध्यान से देखिए। देखिए मैं थोड़ा सा पास से आपको दिखा देती हूँ। इस फंदे को लेंगे और इसको लेंगे, दो का एक करेंगे। इन दोनों में से पहला फंदा हम इस सिलाई से निकालेंगे और दूसरे फंदे को सिलाई में रहने देंगे। फिर इन दोनों को एक साथ लेंगे, दो का एक करेंगे। इस सिलाई को हमें ऐसे ही बनानी है। देखिए इसको लेंगे, इसके पास वाले को लेंगे, दो का एक करेंगे, इनमें से एक को निकालेंगे, एक को रहने देंगे सिलाई में और इन दोनों को एक साथ लेके दो का एक कर देंगे। फिर से देखिए मैं थोड़ा सा आपको दिखा देती हूँ।
देखिए इस तरह से इस सिलाई को लास्ट तक बना लेती हूँ। देखिए इस तरह से आपकी डिज़ाइन आएगी, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने लास्ट तक बना ली इस तरह से। मैं आपको थोड़ा सा लास्ट में दिखा देती हूँ। देखिए फिर इन दोनों को एक साथ लेंगे और दो का एक करेंगे। लास्ट का फंदा हम इस तरह से सीधा बनाएंगे। तो डिज़ाइन की तीसरी सिलाई भी हमारी कंप्लीट हो गई है। इस तरह से आई है हमारी डिज़ाइन। अब आ जाइए चौथी सिलाई उल्टी साइड से। देखिए फ्रेंड्स, चौथी सिलाई हमें प्लेन उल्टा ही बनानी है, यहाँ पर हमें कुछ नहीं करना है। इस तरह से उल्टी उल्टी सिलाई हमें निकाल लेनी है। ऐसे प्लेन उल्टा बनाने के बाद फिर मैं आपको थोड़ा सा डिज़ाइन को ट्विस्ट करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने चौथी सिलाई उल्टी उल्टी निकाली है। हमारी चार सिलाई की डिज़ाइन कंप्लीट हो गई है। इस तरह से आएगी आपकी डिज़ाइन। अब आ जाइए यहाँ पर पांचवी सिलाई। यहाँ पर हमें धागे को चेंज भी करना है और डिज़ाइन को भी थोड़ा सा पलटना है। तो देखिए कैसे करेंगे। पहले तो हमने सफ़ेद कलर के धागे से दो फंदे सीधे बनाए थे। अब हम यहाँ पर धागे को चेंज करेंगे। सॉरी, डार्क कलर के धागे से हमने दो फंदे स्टार्टिंग में जो है सीधे बनाए थे। अब हम यहाँ पर सफ़ेद कलर का धागा लगाएंगे। देखिए सफ़ेद कलर के धागे से हम स्टार्टिंग में तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो और एक तीन। ये देखिए तीन फंदे सीधे बनाने के बाद ये जो आपको गैप दिख रही है, आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो आपके समझ आ जाएगी। ये जो गैप दिख रही है यहाँ से हमें फंदे को निकालना है। जो एक्स्ट्रा फंदा हम निकालते हैं यहाँ से इस तरह से सिलाई को डाल के धागे को खींच के थोड़ा लंबा करके निकालनी है। फिर दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। फिर ये जो गैप आपको दिख रही है इसके नीचे से हमको सिलाई इस तरह से डालनी है और इस तरह से फंदे को निकालनी है। फिर दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, दो, फिर यहाँ से हमें फंदे को निकालनी है। देखिए इस तरह से इस सिलाई को हम इसी तरह कंप्लीट करेंगे। लास्ट में हमारे तीन फंदे सफ़ेद कलर से सीधे आएंगे। तो इस सिलाई को मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आपको लास्ट में दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस सिलाई को लास्ट तक बना ली है। देखिए हमारे लास्ट के तीन फंदे सीधे आए हैं। इवन नंबर पे अगर आप फंदे रखेंगे तो आपकी डिज़ाइन सही से एडजस्ट हो जाएगी, कोई गड़बड़ आपकी डिज़ाइन में नहीं आएगी। तो इस तरह से आई है। तो हमारी पहली सिलाई तो हमारी कंप्लीट हो गई। दूसरी सिलाई मैंने जैसे आपको बताई है वैसे ही बनानी है, जो जैसा दिख रहा है उस फंदे को वैसे ही बनानी है। तीन फंदे हम इस तरह से उल्टे बनाएंगे और उतारा हुआ फंदा जो हमने यहाँ से एक्स्ट्रा निकाला है इसको हम इस तरह से उतार लेंगे, बिना बुने इसको उतार लेंगे। फिर दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे और इस फंदे को इस तरह से स्लिप करेंगे। फिर से दो फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप करेंगे। इस सिलाई को हम कंप्लीट करके फिर आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने उस सिलाई को भी उल्टी इस तरफ से निकाल ली है। अब आ जाइए सीधी तरफ से, यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ तो देखिए ये जो हमने पहले यहाँ जो लाइट डार्क कलर का धागा लगाया था, तभी हमने यहाँ पर स्टार्टिंग में दो फंदे बनाए थे, फिर इस फंदे को निकाला था। और जो लाइट कलर का धागा है, अब हम यहाँ पर तीन फंदे बनाए, तो यहाँ से हम कैसे कटाएंगे तो देखिए इस फंदे को तो हम सीधा बनाएंगे, इस तरह से सीधा बनाएंगे, और ये जो पास वाला फंदा है इससे भी हम सीधा बनाएंगे। यहाँ पर हमने तीन फंदे बनाए हैं, तो यहाँ पर हम अभी दो फंदे बनाएंगे। जब हम इस डिज़ाइन की तीसरी सिलाई लाइट कलर से स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर हमें तीन फंदे बनाने हैं, फिर घटाने हैं। तो देखिए कैसे, ये जो फंदा है इन दोनों को एक साथ लेंगे, दो का एक करेंगे इस तरह से, और इनमें से जो हमने दो का एक किया इनमें से एक फंदे को हम उतारेंगे, पहला फंदा इस तरह से उतार लेंगे और दूसरे फंदे को सिलाई में रहने देंगे, और इन दोनों को अभी दो का एक करेंगे इस तरह से, ऐसे। फिर से थोड़ा सा देख लीजिए, इन दोनों को एक साथ लेंगे इस तरह से और दो का एक करेंगे, एक फंदे को गिराएंगे, दूसरे फंदे को सिलाई में रहने देंगे, फिर इस तरह से दो का एक करेंगे ऐसे। देखिए ये तो हमारा सीधा फंदा, ये हमने हमने जो उठाए थे फंदे वो जब आप डिज़ाइन डालना स्टार्ट करेंगे तो अब आपकी समझ आ जाएगी इस तरह से ऐसे। इसी तरह पूरी रो को कंप्लीट करनी है, उल्टी तरफ से कुछ नहीं करना, उल्टी साइड से उल्टा उल्टा ही चौथी सिलाई आपको बनानी है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने लास्ट तक बना ली है इस तरह से, और लास्ट के आपके दो फंदे ही आएंगे सफ़ेद कलर के धागे से। जो आप लाइट कलर का धागा लगाएंगे उससे आपके लास्ट में दो फंदे इस तरह से सीधे आएंगे। उल्टी साइड हमें उल्टी ही बनानी है। देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपकी इस तरह से आएगी। देखिए हमने पहले चार सिलाई प्लेन बनाने के बाद इस डिज़ाइन को जो है स्टार्ट किया है। पहले हमने लाइट कलर से दो फंदे बुनने के बाद एक फंदा यहाँ से उठाए, फिर जो हमने यहाँ से सफ़ेद कलर का धागा लगाया, तभी हमने यहाँ पर तीन फंदे बनाने के बाद एक फंदा एक्स्ट्रा निकाला है। तो देखिए इस तरह से आएगी आपकी डिज़ाइन। बहुत ही इजी डिज़ाइन है। आप अगर आपको समझ ना आए तो आप वीडियो को बैक करके देख सकते हैं, थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आपकी समझ आ जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं आपको इसको नाप के दिखा दूँ, यहाँ से हम मुद्दे की कटाई करेंगे तो देखिए कितना मैंने टोटल लंबाई बनाई है इसकी। देखिए देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर लगभग दस इंच बना ली है। देखिए दस इंच बनाने के बाद आपको अगर इससे थोड़ा लंबा बनाना है तो आप यहाँ पर और डिज़ाइन दो तीन लाइनिंग डाल सकते हैं। मैं इतना ही रखूँगी। जो जिनके चेस्ट थर्टी एट से फोर्टी तक है उनके लिए बना रही हूँ, तो इतना ही काफ़ी है। अब मैं यहाँ से कटिंग बताऊँगी आपको, मुद्दे की कटाई हम बताएंगे। तो देखिए कैसे इस पल्ले में मेरे फोर्टी एट टोटल फंदे हैं। हम यहाँ पर मुद्दे में चार दो एक की कटिंग करेंगे। इस साइड से भी चार दो तीन, चार दो एक कटिंग करेंगे। उस साइड से भी हमें चार दो एक की कटिंग करनी है, क्योंकि यहाँ पर हमारे नब्बे से कम फंदा है, इसलिए हम चार दो एक की कटिंग करेंगे। अगर आपके पल्ले में नब्बे से फंदा ज़्यादा है तो आप चार तीन दो एक की कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ। अब हम यहाँ पर सफ़ेद कलर का धागा जो है इसको ज्वाइन करेंगे। ये देखिए, इससे हम पहला फंदा इस तरह से सीधा बनाएंगे, फिर दूसरे फंदे को हम सीधा बनाएंगे इस तरह से, और ये जो पहला फंदा है इसके इसको ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे। जैसे हम नॉर्मल फंदा कटाते हैं वैसे ही एक कटा दिया, फिर दो, तीन और ये चार। आप अपने हिसाब से इसकी लंबाई कम या ज़्यादा रख सकती है, मैंने इतनी ही रखी है। तो यहाँ पर हमने चार फंदे कटा दिए हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर डिज़ाइन को कैसे एडजस्ट करेंगे, ये देखिए यहाँ से हमारी डिज़ाइन आएगी। तो इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे, दो, एक और ये दो, दो फंदे सीधे बनाएंगे और ये जो फंदा है यहाँ से हम डिज़ाइन को स्टार्ट करेंगे। ये देखिए इस तरह से डिज़ाइन हम स्टार्ट करेंगे। फिर से दो फंदे सीधे बनाएंगे और डिज़ाइन को वैसे ही डालेंगे जैसे हमने आपको बताई है, इस तरह से ऐसे लास्ट तक हम बना लेते हैं। फिर मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखिए, ये जो धागा हमने नीचे से लिया है इसको हम इसके साथ साथ ऊपर तक लेके जाएंगे। इसको पीछे से हम इसके ऊपर तक इस तरह से साथ साथ ही लेके जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने लास्ट तक बना ली है यहाँ तक। यहाँ पर हमें डिज़ाइन नहीं डालनी है। ये जो पांच फंदे हैं, एक दो तीन चार पाँच, फाइव फंदे हैं, इसे हम प्लेन सीधा सीधा बनाएंगे। यहाँ पर अगर हम डिज़ाइन डालेंगे तो हमारी कटिंग के टाइम जो है ख़राब हो जाएगी, इस पल्ले की जो शेप है वो ख़राब हो सकती है। तो इस तरह से हम इसको प्लेन बनाएंगे। अब हम यहाँ से उल्टी तरफ से स्टार्ट करेंगे कटिंग। तो देखिए कैसे उल्टी साइड से हमने बहुत सारे स्वेटर पे आपको कटिंग बताई है।
फिर भी थोड़ा सा मैं बता देती हूँ। इस तरह से देखिए, दो को एक साथ लेंगे, दो फंदे को एक साथ लेंगे और दो का एक करेंगे। इस तरह से उल्टी साइड से जैसे नॉर्मल हम फंदा घटाते हैं वैसे ही घटाएंगे। दो फंदों को इस तरह से एक साथ लेंगे, दो का एक करेंगे, इस फंदे को फिर इसमें लेंगे सिलाई में और दो का एक करेंगे। दो फंदे कट गए, फिर तीन और ये लास्ट का फंदा चार। और अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से हमने एक फंदा एक्स्ट्रा उतारा था, जो सीधी साइड से हमने इसको उतारे उठाए थे, इसको हम इस तरह से स्लिप करेंगे इसे। फिर एक और एक दो, देखिए दो फंदे हमने उल्टे बनाए और जैसे डिज़ाइन हमने आपको बताई है वैसे ही आपको इस सिलाई कंप्लीट करनी है। इस सिलाई को मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से हमने यहाँ तक बना ली है, देखिए, और लास्ट का फंदा हम इस तरह से सीधा बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारे दूसरी सिलाई भी कटिंग की कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए तीसरी सिलाई सीधी तरफ से। यहाँ पर हम दो फंदे घटाएंगे। देखिए कैसे, ये जो फंदा है इससे हम इस तरह से सीधा बनाएंगे और इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे, फिर इसके ऊपर से इस फंदे को हम निकाल देंगे ऐसे। अब यहाँ से और एक फंदा सीधा लेंगे और इस फंदे को हम इस तरह से उतार देंगे ऐसे। देखिए अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ये जो हमारी एक्स्ट्रा फंदा है, इस फंदे को और इस फंदे को हम लेंगे, दो का एक कर देंगे इस तरह से, क्योंकि यहाँ पर हमारी डिज़ाइन एडजस्ट करनी है इस तरह से। अब यहाँ से वो डिज़ाइन की स्टार्टिंग होगी। तो देखिए दो का एक करेंगे इस तरह से, फिर इस फंदे को निकालेंगे, इसको रहने देंगे। डिज़ाइन जैसे है वैसे ही आपको कंप्लीट करनी है। तो मैं इस सिलाई को कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने सीधी तरफ से सिलाई को कंप्लीट कर ली है कटिंग की तीसरी सिलाई। अब आ जाइए चौथी सिलाई, कटिंग कटिंग की चौथी सिलाई है, डिज़ाइन की भी हमारी चौथी सिलाई ही है। अब यहाँ पर हमें दो सिल दो फंदे घटाने हैं, तो दो का एक करेंगे इस तरह से, फिर इस फंदे को यहाँ पर लेंगे और दो का एक कर देंगे। और इस सिलाई को हमारी डिज़ाइन के हिसाब से पूरी उल्टी बनानी है। देखिए हमने दो फंदे घटा दिए। इस सिलाई को भी हम कंप्लीट करके फिर सीधी तरफ से घटाना बताते और डिज़ाइन को कैसे एडजस्ट करनी है वो बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारी कटिंग की चौथी सिलाई भी कंप्लीट हो गई है, हमारी डिज़ाइन भी सफ़ेद कलर से कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए कटिंग की पांचवी सिलाई में। यहाँ पर हमें धागे को भी चेंज करना है और फंदे को भी घटाना है। तो देखिए कैसे ये जो धागा है इसको हम ऊपर की तरफ ले आएंगे, दो फंदे हम सीधे बनाएंगे इस तरह से। अब हम यहाँ पर एक फंदा घटाएंगे, ये देखिए बस एक ही फंदा हम घटाएंगे और ये जो दो फंदे हैं इसे हम सीधा बनाएंगे, एक और एक दो। देखिए दो फंदे सीधे बनाने के बाद यहाँ से हमारी डिज़ाइन स्टार्ट होगी इस तरह से।
ऐसे। फिर हम दो फंदे सीधे बनाएंगे और डिज़ाइन को बनाते हुए लास्ट के मैं आपको दिखाती हूँ कितने फंदे रहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन कटिंग की पांचवी सिलाई में हमने लास्ट तक बना ली है। यहाँ पर हमने एक वो फंदा निकाल लिया है और चार फंदे हमारे बाकी सीधे बचे हैं, तो हम इनको सीधा ही बनाएंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से हम इनको सीधा बना देंगे ऐसे। फिर हम इसकी उल्टी तरफ से सिर्फ एक फंदा घटाएंगे। टोटल हमारे दोनों साइड से चार दो एक पाँच फंदे हमने घटा दिए हैं, सॉरी सात फंदे हमने घटाए हैं टोटल दोनों तरफ से। ये देखिए एक फंदा हमने घटा दिया और लास्ट के सिलाई जैसे आपको उल्टी सिलाई डिज़ाइन की वैसे ही बनानी है जैसे हमने बताई है। देखिए तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद एक फंदा उतार लेंगे, फिर से तीन दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक फंदा उतारेंगे। इसी तरह इस रो को कंप्लीट करके फिर मैं आपको बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर कटिंग कंप्लीट कर ली है इस तरह से दोनों साइड्स चार दो एक इस साइड और चार दो एक इस साइड। तो यहाँ पर सात फंदे कट गए और यहाँ पर भी हमारे सात फंदे कट गए। टोटल हमने चौदह फंदे यहाँ से घटा लिए। अब हम यहाँ पर आपको थोड़ा सा बता दें कि इस पल्ले में हमारे एट्टी फोर फंदे थे, एट्टी फोर फंदे यहाँ पर थे। फिर हमने चौदह फंदे घटा दिए तो यहाँ पर हमारे सेवेंटी फंदे, सत्तर फंदे अब सिलाई में बाकी बचे। अब हम यहाँ से इसकी लंबाई पूरी करेंगे। अगर आपको डीप गला बनाना है, जैसे पीछे का गला थोड़ा गहराई में घटाते हैं, तो आप यहाँ से ही दो चार सिलाई बनाने के बाद फिर घटा गट, कटिंग स्टार्ट कर दीजिए। अगर आपको डीप गला नहीं बनाना है तो इसकी जो लंबाई है, जितनी आपकी शोल्डर की लंबाई है उससे हाफ या इंच या एक इंच बाकी रहने तक इसकी लंबाई कंप्लीट करके फिर इसकी डीप जो गले की कटाई है वो करनी स्टार्ट कर दीजिए। तो मैं इसकी लंबाई पूरी करके फिर मैं आपको इसकी गले की कटाई बताती हूँ, शोल्डर में कितने फंदे रखने हैं और गले के लिए कितने फंदे घटाने हैं। तो मैं पहले इसको इसकी लंबाई कंप्लीट करके फिर बताती हूँ। मैंने यहाँ पर थ्री प्लाई की ऊन यूज़ की है। आप वर्धमान की अगर कोई ऊन यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आप नब्बे फंदा भी रख सकती है। तो यहाँ से मैं इसकी जो लेंथ है वो कंप्लीट करके फिर मैं आपको बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी लंबाई टोटल बना ली है, हाफ इंच मेरा बाकी है। अब मैं गले की कटाई करूँगी तो उससे इसकी कंप्लीट हो जाएगी। तो देखिए मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक का नाप के दिखा देती हूँ आपको थोड़ा सा। देखिए इस तरह से पाँच इंच मैंने बना ली है। अगर मैं गुलाई में बताऊँ तो छः इंच हो गई है। देखिए इस तरह से पाँच इंच हो गई है। आ, तो इसकी जो लंबाई है इतनी ही मेरे लिए काफ़ी है। मैं जिनके लिए बना रही हूँ उनकी हाइट थोड़ा सा कम है तो उस हिसाब से मैं बना रही हूँ। आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कि आप किसके लिए बना रही हो, उसकी हाइट कितनी है, तो उस हिसाब से आप शोल्डर की जो लंबाई है वो रख सकती है। उसके बाद मैं अगर सिलाई से बताऊँ कि यहाँ से यहाँ तक मेरी जो सिलाई से मैंने बनाई है वो टोटल पचास सिलाई है। फिफ्टी सिलाई यहाँ से लेके जो आर्म होल की कटिंग है छः सिलाई की वो छोड़ के फिर जो स्टार्ट हुआ यहाँ से यहाँ से लेके यहाँ तक मेरा पचास सिलाई टोटल बन गई है। अब मैं यहाँ पर गले की कटाई करूँगी। गले की कटाई जो है मैं थोड़ा सा इसमें गहराई में और चौड़ाई में कटाऊँगी। तो देखिए कैसे इस पल्ले में मेरे जो है टोटल 84 फंदे थे, फिर मैंने 14 फंदे दोनों साइड से घटा दिए तो हो गए हमारे यहाँ पर 70 फंदे। तो यहाँ पर हमारे 70 का हम आधा करेंगे, 70 का आधा हमारा होता है 35 एक साइड, 35 इस साइड। तो टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक मैं पहले थर्टी फाइव फंदे बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। डिज़ाइन को आपको यहाँ तक एडजस्ट करनी है जैसे है, और आर्म होल के कटिंग के बाद भी आपको डिज़ाइन को देखनी होती है। तो मैं पहले जो लाइट कलर का धागा है इससे टोटल थर्टी फाइव फंदे मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने डिज़ाइन को यहाँ से लेके यहाँ तक डाल ली है, तो मैं गिन के बता देती हूँ। ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसे छोड़ के हम गिनेंगे दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अट्ठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस, अट्ठाईस मैंने बना ली है। अब यहाँ पर बाकी मेरे सात फंदे डिज़ाइन को डालने हैं, लेकिन मैं यहाँ पर डिज़ाइन को नहीं डालूंगी क्योंकि यहाँ पर उल्टी साइड से हमारे गले के लिए कटाई होगी। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो सात फंदे हैं उससे हम प्लेन बना लेंगे इस तरह से, एक दो तीन, क्योंकि हम यहाँ पर कटिंग करेंगे इस वजह से, चार पाँच छः और ये सात। ये देखिए, अब मैं आपको टोटल फंदे गिन के बता देती हूँ कितना है। दो चार छः आठ दस बारह। ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसे हम छोड़ देंगे, इसे नहीं गिनेंगे क्योंकि हमने एक्स्ट्रा निकाला है। बारह चौदह सोलह अट्ठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस बत्तीस चौंतीस और ये पैंतीस। टोटल हमारे पास थर्टी फाइव फंदे इस तरफ है। अब हम यहाँ पर गले के लिए फंदे घटाएंगे। यहाँ पर हमें पहले छः फंदे घटाने होते हैं, फिर जो टोटल यहाँ पर है हमारे थर्टी फाइव फंदे, उसमें से हम क्या करेंगे, पहले शोल्डर के कितने फंदे रखने हो वो एक साइड करेंगे। मैं यहाँ पर शोल्डर के लिए अट्ठारह फंदे रखूँगी। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा रखना है तो आप रख सकते हो। मैं यहाँ पर अट्ठारह फंदे रखूँगी। तो देखिए दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अट्ठारह, ये हो गए मेरे शोल्डर के फंदे। फिर हम जो मुद्दे में कटाई है उनको माइनस करेंगे, दो चार फंदे दो एक, ये देखिए सात फंदे हम मुद्दे में कटिंग की है। अब टोटल हमारे पास दो चार छः आठ दस फंदे हैं यहाँ पर। हम एक साथ अगर आप घटाना चाहते हो तो दस फंदे एक साथ घटा सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पर थोड़ा सा डीप कटिंग की है तो उस वजह से मैंने यहाँ पर पहले छः फंदे घटाऊंगी, फिर चार, फिर चार, फिर दो, फिर एक, फिर हमारे शोल्डर के फंदे बच जाएंगे। तो उस हिसाब से मैंने यहाँ पर इतने फंदे रखे हैं। तो देखिए पहले हम छः फंदे घटाएंगे यहाँ पर। यहाँ पर हमें डिज़ाइन नहीं डालनी है, छः फंदों में हम घटाएंगे। एक फंदा बनाया, दूसरा बनाया, इसके ऊपर से ये जो पहला वाला फंदा है इसको इस तरह से निकाल देंगे। एक फंदा कट गया, फिर एक दो फंदे कट गए, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे, इसको इसके ऊपर से निकाल देंगे। तीन चार, पाँच और ये छः। ये देखिए छः फंदे हमने यहाँ पर घटा लिए। अब हम यहाँ से डिज़ाइन एक दो तीन चार, चार फंदे हम प्लेन बनाएंगे। डिज़ाइन नहीं डालनी है क्योंकि अगर डिज़ाइन डालेंगे तो आ, उल्टी साइड से हमारी जो कटाई है वो ख़राब हो सकती है, इसलिए मैं यहाँ पर डिज़ाइन नहीं डाल रही हूँ। अगर आप डिज़ाइन यहाँ पर डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हो। मैं बिगनर्स के लिए बता रही हूँ तो उनको दिक्कत ना आए इसलिए। यहाँ पर जो कटिंग है वो इस तरह से आई है, जब हम गले के लिए फंदे उठाएंगे तो ये सही से आ जाएगी। ये देखिए हमने चार तीन फंदे बना लिए, चार। ये देखिए चार फंदे बनाने के बाद यहाँ से हम डिज़ाइन डालेंगे, यहाँ से इस तरह से। देखिए जैसे डिज़ाइन जा रही है वैसे हम इस सिलाई को बना लेंगे। फिर उल्टी तरफ से जैसे डिज़ाइन आती है वैसे ही बनाएंगे। और ये जो दो चार पाँच फंदे हैं इसे हम उल्टा बनाएंगे। एक फंदा छोड़ के चार फंदा उल्टा बनाएंगे, एक फंदा हम स्किप करेंगे। तो मैं पहले इस सिलाई को बना के दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से बना के फिर मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ। दो सिलाई मैं पहले निकाल लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ से यहाँ तक बना ली है, उल्टी सिलाई है ये, सीधी सिलाई हमने बना ली है। अब यहाँ पर जो हमने प्लेन बनाए हैं इनको हम इस तरह से उल्टा ही बनाएंगे। एक दो तीन और एक चार। फिर उनको आगे ले जाके ये जो फंदा है इसे हम स्लिप करेंगे इस प्रकार से। देखिए उन आगे नहीं, उन हमारा पीछे ही रहेगा। इस प्रकार से हम इसको स्लिप करेंगे। तो यहाँ पर हमने तो पहले छः फंदे घटा दिए, फिर उल्टी साइड से हमने पूरी सिलाई उल्टी बना ली है। अगर आपको लगता है कि जो कटिंग है वो आपको दिक्कत कर रही है तो आप यहाँ से जो है दूसरा गोला लगा के उल्टी साइड से इस साइड का भी कटिंग साथ के साथ कर सकती है। लेकिन मैंने यहाँ पर एक साइड पहले घटाऊंगी फिर दूसरी साइड घटाऊंगी। तो देखिए कैसे। अब हम यहाँ पर चार फंदे घटाएंगे, उन हमारा पीछे ही रहेगा। इस सिलाई को पूरी सीधी ही बनानी है। ये देखिए दो फंदों को हम इस तरह से स्लिप करेंगे, पहला फंदा इसके ऊपर से इस प्रकार से निकाल देंगे। एक फंदा कट गया, फिर से एक फंदा सीधा बनाएंगे, इसके ऊपर से दूसरा फंदा इस तरह से निकाल देंगे। दो तीन और ये देखिए चार। तो देखिए मैंने यहाँ पर डिज़ाइन नहीं डाली है, यहाँ से डिज़ाइन स्टार्ट हो गई हमारी। चार फंदे हमारे गट गए, फिर दो का एक करके जैसे डिज़ाइन हम डालते जा रहे हैं वैसे ही डालेंगे और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बना के फिर मैं आपको यहाँ पर दूसरा गोला ज्वाइन करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स उल्टी तरफ से मैंने इस धागे को ज्वाइन कर दिया है। यहाँ पर हमें फिर से चार फंदे घटाने हैं। देखिए इस तरह से दो फंदों को हम पहले निकाल लेंगे, इसके ऊपर से दूसरा फंदा इस तरह से स्लिप कर देंगे। अब हम यहाँ से जो लाइट डार्क कलर का धागा है इसे ज्वाइन करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे, इसके ऊपर से इसको निकाल देंगे। दो फंदे कट गए, फिर से इसको सीधा बनाएंगे, इसको निकाल देंगे। तीन फंदे कट गए हमारे, देखिए चार फंदे हमने यहाँ पर घटा लिए। अब हम यहाँ पर डिज़ाइन को भी देखेंगे। देखिए दूसरी सिलाई में हमें क्या करना है, यहाँ पर दो फंदे घटाने हैं, फिर एक, तो हमारा टोटल यहाँ पर तीन फंदे घटेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए एक दो तीन, तीन फंदे हम प्लेन सीधा बनाएंगे। अगर आपका डिज़ाइन जो है थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है तो उसके लिए आपकी जो स्वेटर में कोई फ़र्क नहीं आएगी, उसमें दिखने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। इस तरह से अगर आप प्लेन बनाते हो। फिर इस सिलाई को हम वैसे ही बनाएंगे जैसे हम बनाते आ रहे हैं, उल्टी साइड से भी उल्टा जैसा डिज़ाइन है वैसे एडजस्ट करते हुए उल्टी सिलाई कंप्लीट करेंगे। फिर मैं आपको कटिंग बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो सिलाई बना ली है। अब हम यहाँ पर दो फंदे घटाएंगे, इन दोनों को इस तरह से स्लिप करेंगे। पीछे वाला जो सफ़ेद कलर का फंदा है उसे हम इस तरह से घटाने के साथ साथ ऊपर लेके जाएंगे। यहाँ पर हमने दो फंदे घटा दिए, यहाँ से हमारी डिज़ाइन भी स्टार्ट हो रही है। तो हम इस सिलाई को भी बना लेते हैं डिज़ाइन डालते हुए उल्टी से तरफ से उल्टा उल्टा बना के। फिर मैं आपको यहाँ पर एक फंदा घटा के बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने कटिंग कंप्लीट कर ली है। एक फंदा हम यहाँ पर घटाएंगे, इस तरह से आपकी राउंड शेप में आएगी। यहाँ पर हमें कटिंग भी करनी है और धागे को भी यहाँ से जो है दूसरा कलर उसको ज्वाइन करना है। तो देखिए कैसे करेंगे। ये जो फंदा है, पहला फंदा इसको स्लिप करेंगे, दूसरे फंदे को हम सफ़ेद कलर से इस तरह से सीधा बनाएंगे इस प्रकार से, और इसको इसके ऊपर से निकाल देंगे। और ये जो डार्क कलर का धागा है इसको मैंने यहाँ पर कट कर दिया। ये देखिए इस धागे को मैंने यहाँ पर कट कर दिया क्योंकि इसकी अभी ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ से हमारी डिज़ाइन भी स्टार्ट होगी और देखिए इस तरह से डिज़ाइन स्टार्ट होगी। देखिए डिज़ाइन स्टार्ट होगी तो हम यहाँ पर डिज़ाइन को भी डालेंगे। चार सिलाई का डिज़ाइन है तो हम टोटल अभी ये एक सिलाई, उल्टी तरफ से एक सिलाई, फिर सीधी तरफ से एक सिलाई और उल्टी साइड से एक सिलाई, टोटल चार सिलाई बना के इसको यहीं पर छोड़ देंगे। अगर हम दो सिलाई बनाएंगे तो हमारी डिज़ाइन जो है वो ख़राब हो सकती है। तो हम पहले चार सिलाई बनाएंगे डिज़ाइन के हिसाब से। अगर आप प्लेन बनाती हो तो यहाँ पर दो सिलाई ही काफ़ी है। तो जब मैं इस सिलाई को बना लेती हूँ, फिर उल्टी साइड से एक सिलाई, फिर सीधी साइड से एक सिलाई और उल्टी साइड से जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर हमें अभी कोई फंदा घटाना नहीं है, अट्ठारह फंदा है, इनको ही हम एक डिज़ाइन और डालेंगे।
तो डाल लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारी एक साइड की जो कटिंग है वो कंप्लीट हो गई है और डिज़ाइन मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। चार सिलाई की जो डिज़ाइन है वो मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। अब ये इस धागे को हम यहाँ से जो है कट कर देंगे। ये जो सफ़ेद कलर का धागा है इसको हम कट कर देंगे और यहाँ से उल्टी साइड से हम यहाँ पर धागा ज्वाइन करेंगे, दूसरा धागा ज्वाइन करेंगे। यहाँ पर तो हमारा जो डार्क कलर का धागा है वो यहाँ पर है, इसको हम निकाल के सफ़ेद कलर का धागा यहाँ पर हम ज्वाइन करेंगे, ठीक है। और यहाँ यहाँ पर भी हमें वही कटिंग करनी है जो यहाँ पर हमने किया है। ये तो हमने सीधी तरफ से कटिंग किया था, अब हम यहाँ पर उल्टी साइड से कटिंग स्टार्ट करेंगे। पहले छः फंदे कटाएंगे, फिर जब सीधी साइड बना के उल्टी साइड से आएंगे तब हम चार फंदे कटाएंगे, फिर से चार, फिर दो, फिर एक। डिज़ाइन को हम वैसे ही देखेंगे जैसे हम यहाँ से बनाते आ रहे हैं। पाँच छः फंदे हम जो कटिंग से पहले चार पाँच फंदे हम सीधे बनाएंगे, फिर इसकी कटिंग स्टार्ट करेंगे। नहीं तो हमारी डिज़ाइन जो है वो सही से नहीं आएगी, आपके फंदा बढ़ भी सकता है या फिर घट भी सकता है। तो अगर मैं आपको इस कटिंग को कंप्लीट करके दिखाऊँगी तो जो वीडियो है बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं इस तरह से बता के देती हूँ। जब आप कटिंग स्टार्ट करेंगे तब आप इस तरह से चार पांच फंदे सीधे बना लीजिएगा, आपकी डिज़ाइन सही से आ जाएगी। तो पहले मैं इस, इस साइड की कटिंग कंप्लीट करके फिर मैं आपको बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर दिखा देती हूँ कैसे हम फंदे को घटाते हैं उल्टी साइड से। ये जो फंदा है, दो फंदों को एक साथ लेंगे और दो का एक करेंगे इस प्रकार से। उल्टी साइड हम ऐसे ही घटाते हैं जैसे मैंने आपको बताई है, इस तरह से ऐसे दो का एक कर देंगे। इसी तरह हम जो है टोटल छः चार चार दो एक कटिंग करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी कटिंग कंप्लीट कर ली है। इस तरह से आपकी कटिंग आएगी, थोड़ी सी गहराई और इस तरह से चौड़ाई में। अगर आपको इसको डीप गला बनाना है तो पहले मैंने बताया है डीप गला हम कैसे बनाते हैं। और यहाँ पर मेरे शोल्डर के लिए अट्ठारह अट्ठारह फंदे बचे हैं। देखिए मेरी लेंथ भी कंप्लीट हो गई है, यहाँ से यहाँ तक जो आर्म होल से यहाँ तक मैंने बोला था आपको कि हाफ इंच रहने तक या फिर एक इंच रहने तक आप कटा लीजिए। फिर जब आप गले की कटाई करेंगे तब आपकी लेंथ कंप्लीट हो जाएगी। तो मैं आपको नाप के भी दिखा देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से लेके यहाँ तक छः इंच आ रहा है। आ, उनके ब्लाउज़ में इतना ही काफ़ी होता है, लेकिन जब हम क्लोथ से बनाते हैं, कपड़े से, उसमें थोड़ा सा आपको आ, जो है ब्लाउज़ की लंबाई ज़्यादा रखनी होती है। लेकिन मैंने यहाँ पर ऊन से बनाई है तो इस तरह से मैंने यहाँ तक बना लिया। अगर आप गोलाई में देखेंगे तो साढ़े सात इंच तक, साढ़े सात के आसपास ही रहेंगे। तो अगर मैं यहाँ से यहाँ तक सिलाई बताऊँ, मैंने यहाँ से यहाँ तक जो है पचास सिलाई बनाई और दस सिलाई की मेरी ये कटिंग है। फिर मैंने प्लेन दो सिलाई बनाई। टोटल मेरे यहाँ से यहाँ तक सिक्सटी टू सिलाई कंप्लीट हो गई है। तो Back Part हमने कंप्लीट कर ली है। अगले वीडियो में हम इसकी फ्रंट पार्ट की जो दोनों पार्ट है वो सीखेंगे, लेफ़्ट साइड के और राइट साइड के।
तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। देखिए गोलाई में जब हमने यहाँ से घटाई है हमारी स्वेटर में कोई फ़र्क नहीं आएगी। जब हम यहाँ से यहाँ तक फंदे उठाएंगे गले के लिए तो ये स्वेटर सही से दिखेगी। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को Like Share and Subscribe channel को ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिएगा आने वाले नोटिफिकेशन के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।